अस्सलाम वालेकुम डियर मेडिकोज। स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक को। प्रेशर वॉल्यूम लूप्स और वेलवुलर डिजीज़ को हम कंप्लीट कर चुके हैं। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है splitting of S two sound. सबसे पहले देखते हैं फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग। फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग में क्या होता है, जब इंस्पिरेशन करते हैं तो उससे हमारा जो इंट्राथोरेसिक प्रेशर है वो डिक्रीज़ हो जाता है। जब इंट्राथोरेसिक प्रेशर डिक्रीज़ होता है तो वेनस रिटर्न जो है वो इंक्रीज़ होगा। जब वेनस रिटर्न इंक्रीज़ होगा तो ज़्यादा ब्लड जो है इस राइट वेंट्रिकल के अंदर आएगा। मतलब जो राइट वेंट्रिकल की जो फीलिंग है वो ज़्यादा हो जाएगी जब वेनस रिटर्न ब्लड जो है ज़्यादा आए वेन से। जब राइट वेंट्रिकल की फीलिंग ज़्यादा होगी तो राइट वेंट्रिकल को ज़्यादा स्ट्रोक के साथ इस ब्लड को निकालना होगा। तो इसमें जब ज़्यादा जो ब्लड आ जाता है इसमें तो काफ़ी टाइम लगता है इस ब्लड को इजेक्शन करने में। राइट वेंट्रिकल को ज़्यादा टाइम लगता है इस ब्लड को इजेक्शन करने में। तो जो पल्मोनिक वाल्व है ये डिले हो जाता है क्लोज होने में। जो एओर्टा है वो जल्दी ब्लड को आउट कर लेगा। यहाँ ब्लड ज़्यादा होने की वजह से राइट वेंट्रिकल में ये जो वाल्व है पल्मोनिक वाल्व ये काफ़ी टाइम लगाएगा इस ब्लड को इजेक्ट करने में, जिसकी वजह से जो पल्मोनिक वाल्व है ये इसका जो क्लोजर है वो डिले हो जाता है। तो इससे जो पल्मोनिक वाल्व है इसकी स्प्लिटिंग होगी। ये देखें, ये एओर्टिक कंपोनेंट है और ये पल्मोनिक कंपोनेंट है। जो एओर्टिक कंपोनेंट है वो ठीक है, उसमें कोई डिले नहीं है। जो पल्मोनिक जो वाल्व है इसका डिले हो जाता है जब इंस्पिरेशन करते हैं। ये देखें, इंस्पिरेशन के अंदर ये आपको दिखाई दे रहा है जो पल्मोनिक वाल्व है ये जो है काफ़ी डिले करता है और इनमें जो है एओर्टा और पल्मोनिक जो वाल्व है इनमें स्प्लिटिंग हो जाती है। ये दरअसल नॉर्मल डिले है जिसे फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग कहते हैं। ये उस वक्त होगा जब इंस्पिरेशन करते हैं, एक्सपिरेशन के अंदर ये चेंज नहीं होगा, इंस्पिरेशन के अंदर चेंज होगा। दोबारा देखें, जब इंस्पिरेशन करते हैं तो हमारा जो इंट्राथोरेसिक प्रेशर है, जब इंस्पिरेशन करते हैं तो हमारा इंट्राथोरेसिक प्रेशर है वो ड्रॉप हो जाता है। जब वो ड्रॉप होता है तो ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड जो है, ये देखें इंस्पिरेशन करते हैं, हमारा जो इंट्राथोरेसिक प्रेशर है वो ड्रॉप होता है, वेनस रिटर्न इंक्रीज हो जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड आ जाता है इस वेंट्रिकल के अंदर। जब ज़्यादा से ज़्यादा राइट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड आता है तो उससे ज़्यादा उसकी फीलिंग होगी। जब ज़्यादा फीलिंग होगी तो ज़्यादा इसको टाइम लगेगा इस ब्लड को आउट करने में। इस वजह से पल्मोनिक वाल्व है उसकी क्लोजर में डिले हो जाता है।
इंस्पिरेशन की है, इंस्पिरेशन के बाद जो इंट्राथोरेसिक प्रेशर है वो ड्रॉप हो जाएगा। इंट्राथोरेसिक प्रेशर जब ड्रॉप होगा उससे वेनस रिटर्न जो है इंक्रीज होगा, राइट वेंट्रिकल की ज़्यादा फिलिंग होगी, फिर राइट वेंट्रिकल जो है ज़्यादा स्ट्रोक लगाएगा, ये जो स्ट्रोक वाले में इसका ज़्यादा हो जाएगा, तो उससे जो राइट वेंट्रिकल है इजेक्शन टाइम ज़्यादा लगाएगा, इस ब्लड को आउट करने में जो है ज़्यादा टाइम लगाएगा, जिसकी वजह से जो पल्मोनिक वाल्व है उसकी क्लोजर में डिले हो जाता है। तो इससे जो पल्मोनिक जो वाल्व है वो जो है उसकी साउंड है वो स्प्लिटिंग कर जाता है इस एओर्टिक ए टू कंपोनेंट से। ये देखें, ये नॉर्मल डिले है। नॉर्मल डिले जो है फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग में होता है। ये दरअसल उस वक्त होगा जब इंस्पिरेशन करते हैं। ये पी टू को देखें, ये काफ़ी दूर हो चुका है ये ए टू से, मतलब जो एओर्टिक जो वाल्व है ये जल्दी क्लोज हो जाता है और इसके जो साउंड है ये जल्दी हमें सुनाई देगा। जो पल्मोनिक जो वाल्व है ये काफ़ी देर बाद क्लोज होगा, तो उससे हमें काफ़ी देर बाद जो है साउंड सुनाई देगा। ये दरअसल उस वक्त होगा जब इंस्पिरेशन करते हैं। एक्सपिरेशन के अंदर ये नॉर्मल है, ये जो होता है दरअसल डिले हो जाता है क्लोजर ऑफ पल्मोनिक वाल्व। ये फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग है। वाइड स्प्लिटिंग के अंदर क्या होता है, वाइड स्प्लिटिंग के अंदर जो राइट वेंट्रिकल है, ये देखें वाइड स्प्लिटिंग के अंदर जो राइट वेंट्रिकल है, ये राइट वेंट्रिकल है, ये एम्प्टी होने में टाइम लगता है इसको। क्या वजह है वाइड स्प्लिटिंग में? वाइड स्प्लिटिंग में ये वजह है, एक तो पल्मोनरी स्टीनोसिस हो और इसके बाद जो राइट बंडल ब्रांच हैं ये जो होते हैं ब्लॉकेज हो जाएं, यहाँ सिग्नल नहीं आते राइट वेंट्रिकल की तरफ और ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता। पल्मोनिक वाल्व जो है डिले हो जाता है इसकी क्लोजर। ये किसकी वजह से होता है? एक तो इस साइड पे जो है, राइट साइड पे जो है जो बंडल ब्रांच हैं वो ब्लॉक हो जाएं, और दूसरी बात जो पल्मोनिक वाल्व है वहाँ स्टीनोसिस हो जाए, ब्लॉकेज हो जाए, तो उससे जो राइट वेंट्रिकल है वो जल्दी एम्प्टी नहीं होता, ब्लड को आउट नहीं करता। इसकी वजह से पल्मोनिक जो वाल्व है वो क्लोजर में उसको टाइम लगता है, तो उससे जो पी टू है, ये देखें पी टू जो है ये पल्मोनिक कंपोनेंट है, ये ए टू जो है ये एओर्टिक कंपोनेंट है। जो पी टू है इसको काफ़ी देर लगता है क्लोज होने में, इसलिए जो पी टू है ये बाद में है, ये पी टू है बाद में है, ये अब एबनॉर्मल डिले है। ए टू जो है सबसे पहले है। ए टू जो होता है, जो एओर्टा है वो जो है वो ठीक है, वो ब्लड को आउट कर लेगा अपने टाइम पे। राइट बंडल ब्रांच ब्लॉकेज है और पल्मोनरी स्टेनोसिस है, इसकी वजह से राइट वेंट्रिकल का डिले हो जाता है एम्प्टी होने में, तो उससे जो पल्मोनिक वाल्व है ये जल्दी क्लोज नहीं होता, इसको टाइम लगता है, इसलिए यहाँ स्प्लिटिंग होती है। इस स्प्लिटिंग को कहते हैं वाइड स्प्लिटिंग।
वाइड स्प्लिटिंग कब होगी? वाइड स्प्लिटिंग उस वक्त होगी जब डिले हो जाए राइट वेंट्रिकल एम्प्टी होने में। किसकी वजह से? या पल्मोनिक स्टीनोसिस हो या राइट बंडल ब्रांच जो है ब्लॉकेज हो जाए, इनकी वजह से जो पल्मोनिक वेल्व है वो उसका डिले हो जाता है क्लोजर होने में, और हमें जो है बाद में जाके पल्मोनिक जो साउंड है इसकी क्लोजर से वो हमें बाद में सुनाई देता है। ये दरअसल स्प्लिटिंग कर जाता है। ये भी उस वक्त होगा जब इंस्पिरेशन करते हैं, ये उस वक्त होगा जब इंस्पिरेशन के अंदर हो। ये इंस्पिरेशन है, इंस्पिरेशन के अंदर ये चेंज है, पल्मोनिक जो कंपोनेंट है ये चेंज है। एक्सपिरेशन के अंदर ये नॉर्मल है, ये आप देखें कोई स्प्लिटिंग वगैरह नहीं है, ना एओर्टिक कंपोनेंट में स्प्लिटिंग है ना पल्मोनिक कंपोनेंट के अंदर कोई स्प्लिटिंग है। ये वाइड स्प्लिटिंग जो होता है एबनॉर्मल डिले है। ये हमने पढ़े हैं कौन से जो डिजीज़ हैं, पल्मोनिक स्टीनोसिस है, राइट बंडल ब्रांच जो है ब्लॉकेज हो जाए उसकी वजह से वाइड स्प्लिटिंग होगी। फिर इसके बाद फिक्स्ड स्प्लिटिंग, फिक्स्ड स्प्लिटिंग उस वक्त होगी जब जेनिटल डिफेक्ट हो, जिस तरह atrial septal defect. Atrial septal defect में फिक्स्ड स्प्लिटिंग होगी। ये देखें जब ये ये, ये जो एट्रियल सेप्टल है, ये जो एट्रियल सेप्टम है, ये इसमें डिफेक्ट आ जाता है। जब डिफेक्ट आता है तो लेफ्ट एट्रियम से ब्लड इंटर होता है, शंट करके राइट एट्रियम में आता है। जब राइट एट्रियम में आता है फिर ब्लड ट्राइकस्पिड के थ्रू इस राइट वेंट्रिकल के अंदर आता है। राइट वेंट्रिकल के अंदर ज़्यादा ब्लड आ जाता है। एक तो वेनस रिटर्न इसमें ज़्यादा आता है, दूसरी बात जो लेफ्ट एट्रियम है उससे ब्लड आता है। जब यहाँ राइट जो वेंट्रिकल है इसमें ज़्यादा ब्लड आता है तो उसकी वजह से ये ब्लड को आउट करने में जो है काफ़ी टाइम लगता है। जब ज़्यादा टाइम लगता है तो जो पल्मोनिक जो वेल्व है ये डिले हो जाता है इसकी क्लोजर। जो पल्मोनिक वेल्व है इसकी क्लोजर जो है डिले हो जाता है। ये दरअसल डिपेंड नहीं करता इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन पे, ये दोनों के अंदर बराबर है। इंस्पिरेशन के अंदर भी ये डिपेंड नहीं करता, एक्सपिरेशन के अंदर भी डिपेंड नहीं करता। ये देख लें, हेयर सुनाई देगा जब एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट हो, जो एट्रियल सेप्टम है उसमें डिफेक्ट आ जाए, ब्लड की शंटिंग होगी लेफ्ट टू राइट शंटिंग, जिससे ब्लड आएगा ज़्यादा आएगा राइट एट्रियम के अंदर, राइट एट्रियम से जाएगा ये राइट वेंट्रिकल के अंदर, राइट वेंट्रिकल का वॉल्यूम ज़्यादा हो जाएगा तो उसे जब ये कॉन्ट्रैक्ट करता है काफ़ी जो होता है ब्लड होता है उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है इसको आउट करने में, और जो पल्मोनिक वेल्व है इसके क्लोजर में काफ़ी डिले हो जाता है, तो उससे ये स्प्लिटिंग होगी। ये स्प्लिटिंग जो है ये इक्वल है, ना डिपेंड करता है एक्सपिरेशन पे ये देखें इक्वल जो होता है दिया गया है और ना डिपेंड करता है इंस्पिरेशन पे। ये फिक्स्ड जो स्प्लिटिंग है ये डिपेंड नहीं करता ना इंस्पिरेशन पे ना एक्सपिरेशन पे। जो हम ऊपर पढ़ के आए हैं जिस तरह वाइड स्प्लिटिंग है और इसके इसके बाद फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग है, ये जो होते हैं डिपेंड करते हैं इंस्पिरेशन पे, ये एक्सपिरेशन पे वो डिपेंड नहीं करते। ये फिक्स्ड जो स्प्लिटिंग है ये दरअसल कोई डिपेंड नहीं है, ना इंस्पिरेशन पे डिपेंड करता है ना एक्सपिरेशन पे डिपेंड करता है। ये स्प्लिटिंग जो होती है, ये स्प्लिटिंग जो होती है फिक्स स्प्लिटिंग है, ये इक्वल स्प्लिटिंग है ये और एओर्टिक कंपोनेंट और पल्मोनरी कंपोनेंट में। इसके बाद जो है पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग, पैराडो पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग उस वक्त होगी, एक तो ये एओर्टिक स्टीनोसिस हो जाए और इसके बाद जो लेफ्ट साइड जो बंडल ब्रांच हैं, ये लेफ्ट साइड जो बंडल ब्रांच हैं ये ब्लॉकेज हो जाए, एक एओर्टिक स्टीनोसिस और दूसरा लेफ्ट साइड बंडल ब्रांच जो है ब्लॉकेज हो जाए, तो इससे जो ब्लड है लेफ्ट एट्रियम से आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, ये लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर ज़्यादा ब्लड आ जाएगा। एक तो एओर्टिक स्टीनोसिस है और दूसरा जो है ये बंडल ब्रांच जो है लेफ्ट साइड वाले जो लेफ्ट हार्ट को देते हैं या लेफ्ट वेंट्रिकल को देते हैं, तो ये जो है ब्लॉकेज हो जाए तो इस ब्लड को आउट करने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो उससे जो एओर्टिक वाल्व है ये क्लोज होने में काफ़ी टाइम लग जाता है इसको। दरअसल जो पल्मोनरी वाल्व है ये पहले क्लोज हो जाता है। यहाँ देखें ये दरअसल डिपेंड करता है एक्सपिरेशन पे, जो पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग है ये डिपेंड करता है एक्सपिरेशन पे, इंस्पिरेशन पे डिपेंड नहीं करता। ये एक्सपिरेशन है, ये देखें ये जो है ये पहले क्लोज हो रहा है, ये इसलिए जो पल्मोनरी कंपोनेंट है ये पहले आ गया है ये, और जो एओर्टिक कंपोनेंट है जो ए टू है जो एओर्टा है वो बाद में क्लोज हो रहा है। ये है splitting, paradoxical splitting. Paradoxical splitting कब होगी? पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग उस वक्त होगी जब जो एओर्टिक वाल्व है उसके क्लोज होने में टाइम लगता है, डिले हो जाता है, तो उससे जो है ये पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग होगी। ये कब सुनाई देगी? उस कंडीशन में आपको सुनाई देगी जब डिले हो जाए एओर्टिक वाल्व क्लोजर, जब एओर्टिक वाल्व की जो क्लोज है, क्लोजर है वो डिले हो जाए, जिसमें आता है एओर्टिक स्टीनोसिस हो जाए, लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉकेज हो जाए। ये दरअसल ये पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग के अंदर आपको जो पी टू कंपोनेंट है, मतलब जो पल्मोनरी वाल्व है ये जल्दी क्लोज हो जाता है, इसके बाद जो है एओर्टिक वाल्व जो है क्लोज होता है। ये उस वक्त होगी, ये पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग उस वक्त होगी ये एक्सपिरेशन के दौरान, ये एक्सपिरेशन के दौरान होगी पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। ये हैं एस टू साउंड के स्प्लिटिंग।
जिसमें आता है physiological splitting, wide splitting, fixed splitting और पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। यहाँ वीडियो को एंड करते हैं। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for your attention.